अगर आप सब्जी वाली फसलों से अपने करियर की स्टार्टिंग करना चाहते हो खेती में, या फिर आप परंपरागत खेती करते हुए परेशान हो चुके हो, आपको खेती से कुछ बढ़िया पैसे कमाने हैं, तो आप टेंशन मत लो, इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए। और साथ ही अगर आपको किसी तरह की कोई समस्या आ रही है तो आप कमेंट कर दीजिए भैया, आपको डेफिनेटली उसका जवाब मिलेगा भाई। तो नमस्कार, मैं इंद्रपाल यादव स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Desh ki jaan hamare kisan चैनल पर। भैया अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही पास वाले बेल आइकन घंटे के निशान को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको समय पर जो भी हम वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। इसके अलावा भैया एक और काम कर दीजिए यार, अगर हमारी ये बताई हुई जानकारियाँ, बताई हुई ये इन्फॉर्मेशन आपको बढ़िया लगे तो इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही दूसरे किसान भाइयों तक भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं भैया जुलाई के महीने में हमें कौन कौन सी चुनिंदा सब्जी वर्गीय फसलें हैं उनको प्राथमिकता के तौर पर लेकर चलना चाहिए जिससे उनको बढ़िया रेट मिल सके, साथ ही उसका उत्पादन भी बढ़िया मिल सके।
तो भैया
भैया जुलाई के महीने में मेरी कुछ पाँच सात फेवरेट फसलें हैं, ये सभी फेवरेट भैया, ऐसा नहीं किसी एक को मैं पहले बता रहा हूँ तो वही है, नहीं भाई। उसके अंदर पहले नंबर पर आता भैया फूल गोभी की फसल। भाई फूल गोभी है ना मेरी सबसे फेवरेट फसल है और पूरे साल के अंदर फूल गोभी की जो सप्लाई बाजार के अंदर चलती रहती है, आप लोगों को पता है। लेकिन फूल गोभी के सबसे ज़्यादा बाजार भाव कब मिलते हैं भाई? अगस्त में, सितंबर में, अक्टूबर में। मतलब बरसात स्टार्ट होती है तब से लेकर दीपावली तक का जो टाइम होता है ना, ये जो तीन महीने होते हैं उस टाइम में पूरे साल के सबसे ज़्यादा बाजार भाव है ना फूल गोभी को वो मिल रहे होते हैं भाई। तो इस टाइम पर अगर आप सब्जी वाली फसल की शुरुआत करना चाहते हो तो जुलाई के महीने में, चाहे वो आप जुलाई के पहले वीक में लगाओ या जुलाई के आखिरी वीक में लगाओ, बाकी आपको फूल गोभी की फसल है ना वो ज़रूर लगा लेनी भाई। रही बात रेट की तो गारंटी देता हूँ भैया, इस टाइम के लगी हुई फूल गोभी को पचास रुपये किलो से अस्सी रुपये किलो के बीच में रेट ज़रूर मिलते हैं। लेकिन इसके पीछे भी एक और सच छुपा हुआ है, इतने ज़्यादा रेट मिलने का कारण क्या है कि बाजार के अंदर सप्लाई कम होती है। और सप्लाई कम क्यों होती है भैया? तो भैया इस टाइम पर गोभी वाली फसल को हर एक किसान कर ही नहीं पाता है। जिन खेतों के अंदर गोभी वाली फसल लगाई जाती है, अगर उनमें पानी का भराव हो, बरसात अगर हो जाती है, पानी भर जाता है तो भैया खराब हो जाती है फसल। तो सबसे पहले अपन को सावधानी रखनी भैया, खेत का चुनाव करते वक्त हमें उस खेत का चुनाव करना है जिसके अंदर पानी ना भरता हो। और ये सावधानी तो भैया इस बरसात के सीजन में ना आपको पूरी जितनी भी सब्जी वाली फसलें मैं अभी आप लोगों को बताने जा रहा हूँ सभी के अंदर अप्लाई करनी है। तो भैया पहली तो हमारी फसल हुई फूल गोभी। अब बात करते हैं भैया इसके अलावा जो हमारी दूसरी फेवरेट फसल है वो है हरी मिर्ची की फसल। हरी मिर्ची के जो रेट है ना भैया, आज से पंद्रह बीस दिन पहले बाजार में आप लोगों ने भी देखा होगा दस रुपये किलो से बीस रुपये किलो के बीच में मिल रहे थे और ये लगातार तीन चार महीनों से सिलसिला चलता आ रहा था। लेकिन भाई अगर आज आप मंडियों में जाते हो और हरी मिर्ची के रेट पूछते हो तो भैया आपको लगभग तीस रुपये से चालीस रुपये किलो के बीच में उसके रेट मिलेंगे और ये रेट और आगे बढ़ने वाले हैं भाई, इसके अंदर कोई शक नहीं। ये बात मैंने हर महीने आप लोगों से बोली थी कि भैया अगर आपने हरी मिर्ची की बुआई चाहे वो जनवरी में की हो या फरवरी में की हो तो उसको बचा के रखना है, उसके अंदर प्रॉपर तरीके से स्प्रे करनी है। किसान क्या करता है कि जैसे मंडियों में रेट डाउन हो जाते हैं भैया वो खरपतवार नहीं निकालता, वो अपनी फसल के ऊपर ध्यान देना ही छोड़ देता है, ना तो स्प्रे करता है और ना ही वो खरपतवार निकलता है। उसके अंदर फिर क्या होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा रस चूसक कीटों का आक्रमण हो जाता है। फिर उसके अंदर क्या होता है भैया, लीफ कर्ल वायरस और मोजेक वायरस वो आ जाते हैं और ऊपर से जो पौधा है ना उनकी जो पत्तियां हैं वो बिल्कुल एकदम बंद हो जाती है। फिर उसके अंदर आप चाहे जितना जोर लगा लो फिर उसका कोई इलाज नहीं। और ये बीमारी भैया बरसात के सीजन में भी आएगी और बरसात के सीजन में तो विशेष रूप से आती है, क्योंकि बरसात के अंदर ना बहुत ज़्यादा रसचूसक कीटों का प्रकोप है ना वो बढ़ जाता है। पिछले साल मैंने मिर्ची अपने खेतों के अंदर लगाई थी तो आप लोगों ने देखा होगा आखिरी टाइम तक हमारी मिर्ची फसल के अंदर ना तो कोई कर्ल वायरस की प्रॉब्लम आई, ना कोई मोजेक वायरस की प्रॉब्लम आई और ना ही हमारे खेत के अंदर ब्लाइट की समस्या आई। उसके नियंत्रण के लिए भैया हमने HM organic का Virofin anti bacteria and virus को यूज किया था, उसकी स्प्रे की थी। वायरोफिन बैक्टीरिया को मारता है और वायरस की ग्रोथ को रोकता है और साथ ही भैया वायरल डिजीज होती है ना उससे अपनी फसल की रक्षा करता है। इसको आप मिर्ची के अंदर, टमाटर में, भिंडी में, करेले में, पपीता, भिंडी या बहुत सी और सब्जी वाली फसलें हैं ना उनके ऊपर आप कर सकते हो। ये hundred percent toxic free product है भाई। यह है ना हमारी फसलों के अंदर लगने वाले जैसे कि लीफ कर्ल वायरस है, मोजेक वायरस है या फिर अर्ली ब्लाइट है, लेट ब्लाइट है या फिर बैक्टीरिया जनित जितनी बीमारियां होती है ना उनको ऊपर अच्छे से कंट्रोल करता है भाई। इसके अंदर अपन को कुछ सावधानियां बरतनी होती है, जैसे कि इसको जब अपन स्प्रे करें अपने खेतों के अंदर तो इसके साथ कोई भी केमिकल वाले जो पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड है ना उनके साथ इसकी स्प्रे नहीं करनी। साथ ही इसकी स्प्रे हमें या तो सुबह के टाइम करनी या फिर शाम के टाइम करनी, दोपहर में नहीं करनी। रही बात इसकी डोज की, तो भाई इसको अपन एक लीटर पानी में एक पॉइंट पच्चीस एम एल मतलब सवा एम एल डोज रखनी है। इसकी स्प्रे हम अपनी फसल के अंदर प्रिवेंटिव में भी और क्यूरेटिव दोनों टाइम कर सकते हैं। इसको भाई मैंने अमेज़न से मंगाया है। इसकी जो सौ एम एल की बोतल है वो चार सौ उनचास रुपये की आती है। अगर आप भी इसको मंगवाना चाहते हो तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अमेज़न का लिंक दिया हुआ, उस पर क्लिक करके आप अपने घर पर ही इसको मंगा सकते हो। साथ ही इसको आप एग्री बैगरी ऐप पर से भी खरीद सकते हो। तो भैया आप निश्चिंत रहिए, मिर्ची की फसल आप लगाइए, उसके अंदर जो भी वायरस जनित बीमारी आएगी, लीफ कर्ल वायरस हो चाहे मोजेक वायरस हो, उससे आपकी फसल को ये बहुत अच्छे से बचा लेगा। तो भैया आप दूसरी जो हमारी फेवरेट फसल है वो हरी मिर्ची की लगा सकते हो बेहिचक भाई। इसके अलावा आप शिमला मिर्च की भी बुआई कर सकते हो भाई जुलाई के महीने में। फिर बात करते हैं भैया अगली हमारी कौन सी चुनिंदा सब्जी वाली फसल होगी, तो उसमें भैया अपन लेंगे बैंगन की फसल को। बैंगन है ना भैया, अगर आप जुलाई के महीने में चाहे वो फर्स्ट वीक में लगाओ, सेकंड में लगाओ या आखिरी में लगाओ, लगा लेते हो तो भाई बैंगन के जो पूरे साल के अंदर सबसे ज़्यादा पैसे मिलते हैं, सबसे ज़्यादा भाव मिलता है ना, वो इसी टाइम में मतलब बरसात के सीजन में ही मिलता है भाई। बैंगन वो फसल है, अगर कोई किसान अपनी पीठ के ऊपर लगातार पेस्टिसाइड की जो स्प्रेयर पंप होता है ना, उसको लेके और अपने खेत के अंदर हर चौथे दिन, पांचवें दिन या एक सप्ताह में एक बार इल्लियों की स्प्रे कर देगा, क्योंकि बैंगन फसल के अंदर सबसे जो घातक बीमारी है ना, वो उसके अंदर एक तो फल छेदक इल्ली होती है और दूसरा उसके जो तना है ना, तना छेदक इल्ली होती है। और बरसात के मौसम में सबसे ज़्यादा रेट मिलने का कारण भी ये इल्ली होती है भाई देख, क्योंकि किसान है ना, वो कहीं ना कहीं या तो लापरवाही कर जाते हैं या फिर उनको बढ़िया इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड मिल नहीं पाते हैं, जिससे कि बैंगन फसल के अंदर इल्लियों को कंट्रोल किया जा सके। क्योंकि भैया वो जो इल्ली है वो या तो तने के अंदर होगी या फिर फल के बीच में होगी, तो उसको मारने के लिए बहुत ही हाईली टेक्निकल यूज करने पड़ते हैं। जैसे कि आप शुरुआत कर सकते हो इमिडाक्लोप्रिड से, इसके अलावा आप परफोनोफोस साइपरमेथ्रिन भी ले सकते हो, डेल्टा मैथ्रिन भी ले सकते हो। एक फैम आती है बायर कंपनी की जो स्पेशली इल्लियों के लिए बनाई गई है, उसको भी आप यूज़ कर सकते हो। वाइगो आती है, उसको भी आप स्प्रे कर सकते हो, या फिर कोरोजन आती है, सबसे खतरनाक इल्लियों के ऊपर सबसे ज़्यादा कंट्रोल करने वाली। तो भैया इनमें से कोई भी स्प्रे लेके आप स्प्रे कर सकते हो, लेकिन इसके अंदर कंसिस्टेंसी बना के रखनी होगी। अगर बैंगन की फसल आपने बचा ली ना भाई बरसात के सीजन में, तो पैसों की तो भाई बरसात ही हो जाएगी आपके ऊपर। तो भाई आप बैंगन की बुआई कर सकते हो। इसके अलावा फिर बात करते हैं अगली चुनिंदा सब्जी वाली फसल की, उसके अंदर आता भैया टमाटर। अब टमाटर को अपन को कब लगाना है भाई? टमाटर को भाई आप कोशिश कीजिए जुलाई के आखिरी वीक तक लगाने की। भैया अगर जुलाई के आखिरी वीक में या फिर अगस्त के फर्स्ट वीक में आप टमाटर की बुआई कर लेते हो तो टमाटर के जो पूरे साल के सबसे ज़्यादा रेट मिलते हैं भैया, फिर दोबारा बता रहा हूँ आप लोगों को, वो इसी टाइम में मिलते हैं। बरसात वाले टमाटर जो लगते हैं ना, उन्हीं को मिलते हैं भाई। और एक कैरेट की अगर मैं बताऊँ ना, कभी तो आप लोगों ने देखा होगा कि टमाटर की जो कैरेट है ना, सौ रुपये में भी कोई नहीं पूछता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, टमाटर की एक कैरेट ना हज़ार रुपये से ऊपर भी बिक जाती है। और वो समय यही होता है जो इस टाइम पर टमाटर लगेंगे, वो जुलाई महीने में, अगस्त महीने में। तो भैया टमाटर भी आप लगा सकते हो। और ये जो मैं फसलें बताई है ना आप लोगों से, गोभी की, टमाटर की और मिर्ची की, इनके अंदर आपको विशेष सावधानी और भी रखनी कि इसके अंदर लगाते वक्त ना आपको मेड़ के ऊपर या बेड के ऊपर लगानी भाई। ऐसा मत कर लेना कि यार आप फ्लैट सरफेस के ऊपर इन फसलों को लगा दो, फिर क्या होगा, बरसात होगी, बरसात के अंदर पानी भर जाएगा आपके खेत में और आपकी जो फसल है ना वो ख़राब हो जाएगी फंगस से। तो भैया आप टमाटर की बुआई कर लीजिए, टमाटर की बुआई आप मेड़ के ऊपर या बेड के ऊपर कीजिए ताकि आपकी फसल बरसात से बची रहे। इसके अलावा अपन को लगानी फिर भैया भिंडी की फसल। भिंडी का जो बाजार भाव है ना, आप समझ सकते हो बरसात के सीजन में भाई बीस रुपए किलो तो मिल ही जाएंगे। अब बीस रुपए किलो मिलेंगे तो आपको उत्पादन है ना बरसात के सीजन में, वो पहले से जब भी आपने कोई भी भिंडी वाली फसल लगाई हो, चाहे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई में, उनसे कहीं ज़्यादा आपको इस टाइम पर भिंडी की जो फसल लगाओगे उससे उत्पादन मिलेगा। इनके अलावा फिर बताता हूँ भैया एक और शानदार सब्जी वाली फसल भाई, उसको रेट मिलेंगे ही मिलेंगे भाई, जानदार और शानदार। तो भाई आप जुलाई के महीने में, चाहे आप जुलाई के आखिरी वीक में लगाओ, आप हरी प्याज की बुआई कर लीजिए भाई, जो सब्जियों के अंदर चलती है ना हरी प्याज, आल वाली प्याज जिसको बोलते हैं भाई, आपने देखा होगा आल वाली प्याज की जब शुरुआत होती है, मतलब वो अगस्त हो या सितंबर हो, उस टाइम पर हरी जो प्याज के रेट होते हैं ना भाई, तीस, चालीस और पचास रुपए किलो के रेट मिलते हैं। और कई बार तो हरी प्याज के जो एक एकड़ है ना वो लाखों रुपए में हो जाता भाई। तो आप चाहे छोटे एरिया में लगाओ, बाकी जुलाई के महीने में हरी प्याज की बुआई भी ज़रूर कर लीजिए। तो अब बात करते हैं भैया कुछ चुनिंदा बेलवर्गीय फसलों के बारे में। तो भाई बेलवर्गीय फसलों के अंदर सबसे पहले और पहली प्रायोरिटी पर अपन रखते हैं भैया इस टाइम पर करेला या करेली। भैया करेला और करेली इन दोनों में फ़र्क है। करेला है ना वो होता है बड़ा वाला, उसका साइज आधा किलो तक भी हो जाता है, लेकिन करेली है ना भाई वो होती है छोटी, उसका साइज है सौ ग्राम, डेढ़ सौ ग्राम या दो सौ ग्राम, बस हद से हद इतना ही हो पाता है। लेकिन इनके जो बाजार भाव है ना उनमें बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। इस टाइम में आप छोटे वाले चूहा करेली की बुआई करते हो भाई, तो बाजार के अंदर आपको ना पक्का पिछले साल का अगर मैं ट्रेंड बताऊं जो मैंने अपने खेत के अंदर लगाया था, तो जब फसल हमारी चली थी उस टाइम पर सत्तर रुपये किलो के लगभग हमें बाजार रेट मिले थे। बाकी जो छोटे वाले चूहा करेला है ना उसको लगभग मैं एक ऑन एवरेज बताऊं तो तीस चालीस रुपये किलो तो लगातार रेट उनको मिलते रहते हैं। बस इसके अंदर आपको ये सावधानी रखनी कि इस टाइम पर जब आप करेले की बुआई करने जा रहे हो तो उसको आपको मचान के ऊपर चढ़ाना है, या फिर आप अपने खेत के मेड़ के ऊपर कोई भी बांस गाड़ लीजिए, या फिर आपने तारबंदी कर रखी तो बल्ले बल्ले भाई उसके ऊपर आप लगा दीजिए, फिर देखिए भाई। इसके अलावा बेलवर्गीय फसलों के अंदर आप वही स्केटिंग से, मतलब वही तार बांस की बंधाई करके आप खीरे की बुआई भी, इस टाइम के जो लगे हुए खीरे होते हैं ना उनको बहुत ज़्यादा मिलते हैं। लेकिन इसके अंदर भैया यही है कि अगर आप नीचे ज़मीन में फ्लैट सरफेस पे खीरे की बुआई करते हो या फिर कोई भी बेल वाली फसल लगाते हो तो उसके अंदर एक तो बीमारियां ज़्यादा आएंगी, खरपतवार की समस्या होगी, और साथ ही जो जहरीले जीव जंतु है ना भैया उससे भी डर होता है। देखो क्लियर बता रहे हैं भाई, अपन किसान है, हमें नंगे पैर खेत के अंदर काम करना होता है, तो भैया थोड़ा सा खर्च ज़्यादा लगेगा, लेकिन ये आपको शुरुआत में अखरेगा। बाद में आप जब देखोगे ना उसका उत्पादन कि यार उत्पादन कितना ज़्यादा मिला, और फिर मंडियों में जाओगे आप, आप कंपेयर करोगे ना नीचे वाले फ्लैट सरफेस वाली फसल से अपनी उस मचान के ऊपर चढ़ी हुई सब्जी वाली फसल की, तो मंडियों में आपको पता चल जाएगा रेट के अंदर कितना ज़्यादा फर्क होता है क्वालिटी में। इसके अलावा फिर बात करते हैं भैया कुछ और बेल वर्गीय फसल है, तो उसके अंदर आप बीन्स लगा सकते हो, बरबटी लगा सकते हो, या फिर आप सेम लगा सकते हो। इनके बाजार भाव भी भैया हर साल बढ़िया मिलते ही मिलते हैं, और इनको भी आपको ऊपर ही चढ़ाना है। इसके अलावा सदाबहार जो बेलवर्गीय फसल है उसके अंदर भैया आप लौकी की बुआई कर लो, और साथ ही आप गिलकी तोयरी की बुआई कर लीजिए। भैया गिलकी और तोयरी है ना वो पिछले साल हमने लगाई थी भाई। गिलकी तोयरी को ना जब इस टाइम के लगी हुई गिलकी तोयरी बाजार में जाते हैं ना उस टाइम पर तीस रुपये किलो के बाजार भाव मिलते हैं भाई।
गिल की तोरी के अंदर कोई खर्च नहीं होता है, उसके अंदर बस आप एक बार लगा दो, हल्की फुल्की स्प्रे कर दो जब आप अपनी दूसरी फसलों के अंदर कर रहे हो उसी टाइम के ऊपर। अब इनके अलावा फिर बात करते हैं भैया कुछ ऐसी छोटी सब्जी वाली फसलें जिनको अगर आप इस टाइम पर लगाते हो ना तो कई बार तो क्या होता है कि ये बहुत ज़्यादा पैसे दे जाती है भाई। आपकी जो बड़ी फसलें होती हैं ना उनसे भी कई ज़्यादा गुणा पैसे बढ़ जाते हैं इनसे। और रही बात इनका खर्च, तो खर्च तो इनका अंदर बिल्कुल नाम मात्र आता है। और ये जो फसलें हैं ना भैया वो लगभग 25, 30 या 35 दिन के अंदर ही बाज़ार में जाना स्टार्ट हो जाती है। तो उनमें सबसे पहले और पहले प्रायोरिटी पर आप रखिए भैया मूली की फसल को। आप अगर जुलाई के आखिरी वीक में मूली की बुआई कर लेते हो और जब वो मूली बाज़ार में जाएगी उस टाइम पर आपको लगभग, मैं लगभग बता रहा हूँ भाइयों, 40-50 रुपये किलो के बाज़ार भाव तो मिल ही जाएंगे अगर आपकी मूली की क्वालिटी बढ़िया होगी। बाकी बढ़िया मूली की क्वालिटी के लिए ना आपको क्या करना होगा, जब खेत की आप अंतिम जुताई कर रहे हो या फिर उसमें जब बेसल डोज डाल रहे हो उसमें आपको कुछ इंसेक्टिसाइड जैसे कि कार्बोफ्यूरान या फिर आप कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड, ये दोनों नोट कर लीजिए। इनको अगर आप ज़मीन में बेसल डोज में डाल देते हो और फिर आप मेढ़ निकाल के मूली की बुआई करते हो तो मूली के अंदर आपने अक्सर देखा होगा कि मूली में नीचे उनकी जड़ों में या फिर पूरा जो मूली का कंद होता है उसमें लाइनिंग सी बढ़ जाती है या फिर उसके अंदर काले काले धब्बे बढ़ जाते हैं जैसे कि कोई कीड़ा खा जाता हो, और फिर बाज़ार में उनको रेट नहीं मिल पाते हैं। तो भैया उस समस्या से आपको निजात मिल जाएगी अगर आप ये काम कर लेते हो। फिर बात आती है छोटी फसल के अंदर भैया पालक की फसल। अगर आपके खेत में पानी का भराव नहीं होता है, थोड़ा ऊंची जगह है, तो उसमें आप पालक की बुआई भी कर लीजिए। इस टाइम के बुए हुए पालक को भी जो रेट है ना 30-40 रुपए किलो को तो बड़ी आसानी से मिल जाते हैं भैया। इसमें क्या होता है कि बरसात की वजह से पालक है ना बाजार के अंदर बहुत कम पहुंच पाता है। बाकी इसमें आपको कुछ सावधानियां बरतनी होगी, जैसे कि आपको पालक की बिजाई कर 3-4 दिन बाद ही कुछ स्प्रे करनी पड़ती है, जैसे कि आपको कार्बेंडिज्म मैनकोजेब ले लेना है। इसके अलावा आप जुलाई के आखिरी वीक में भैया धनिया की बुआई कर लीजिए। भाई धनिया है ना इस टाइम का जो बुआ हुआ होता है वो अक्सर अपन देख रहे होते हैं, उनको रेट तो बढ़िया मिलते ही मिलते हैं, क्योंकि धनिया भी वही बात है भैया, बाजार के अंदर जब शॉर्ट हो जाती कोई चीज़ तो उसके रेट बढ़ जाते हैं। उसके अंदर किसान धनिया की बिजाई तो कर लेते हैं और वो जर्मिनेट भी हो जाते हैं इस टाइम का धनिया, लेकिन जैसी बरसात पड़ती है ना 2 दिन में धनिया ख़त्म, पूरा खेत साफ। तो भैया अगर आप धनिया की बिजाई कर रहे हो तो आपको क्या करना है कि जैसे धनिया की आप बिजाई कर लेते हो उसमें एक तो आपको सिंचाई करनी है मिनी स्प्रिंकलर से, तो धनिया के जो बीज हैं वो जर्मिनेट हो जाएंगे। जर्मिनेट होने के बाद अपनी फसल को बचाने के लिए आपको एक बायर कंपनी का एलियट नाम से एक फंजीसाइड आता है जिसमें एल्युमिनियम फॉस्टाइल आती है, उसकी स्प्रे अगर आप समय समय पर करते रहोगे, ये मैं रामबाण बता रहा हूँ भैया धनिया फसल का, तो धनिया के फसल में कुछ नहीं होगा, आपको 100 रुपये से 200 रुपये किलो के बाज़ार भाव मिल जाएंगे भाई। इसके अलावा आप हरी मेथी की भी बिजाई कर सकते हो। हरी मेथी के अंदर भी यही है भाई, उसके अंदर भी बरसात होती पूरी की पूरी फसल ख़राब हो जाती है, उसमें भी आपको वही एल्युमिनियम फॉस्टाइल जो बायर का एलियट आता है या फिर आप कार्बेंडिज्म मैनकोजेब इसके स्प्रे कर दीजिए। फिर देखिए आपकी जो छोटी फसलें हैं ना ये बहुत बड़े पैसे कमा के दे देंगे आपको।
तो भैया अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो कृपया भाई एक बार इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे किसान भाइयों तक भी शेयर कीजिए और साथ ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।